आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Wind pollinated flowers produces nectar and are brightly coloured. हमें बताना है ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। तो बेसिकली यहाँ पे बोला गया है कि जो wind pollinated flowers होते हैं, यानी जहाँ पे एजेंट का अगर बात करें, जो पॉलिनेटिंग एजेंट होते हैं वो हो, अगर हो जाता है विंड, तो वहाँ पे क्या होता है कि nectar और ब्राइटली कलर्ड फ्लावर्स पाए जाते हैं। लेकिन बेसिकली ये स्टेटमेंट जो है ये बिल्कुल फॉल्स है, क्योंकि विंड जो है ये एक एबायोटिक कंस्टिट्यूशन है और एबायोटिक कंस्टिट्यूशन होने के वजह से इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है nectar से और ब्राइट कलर से। तो ये ब्राइट कलर और नेक्टर्स कहाँ पाए जाते हैं? तो ये ऐसे प्लांट्स में पाए जाते हैं जिनके पॉलिनेटिंग एजेंट्स जो होते हैं वो पॉलिनेटिंग एजेंट्स बेसिकली क्या हो जाते हैं कि बर्ड्स हो जाते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि इंसेक्ट्स हो जाते हैं। जहाँ पे इंसेक्ट्स और बर्ड्स के द्वारा पॉलिनेशन होता है वहीं पे nectar और ब्राइटली कलर्ड फ्लावर्स जो है वो दिखाई देते हैं। क्योंकि क्या होता है कि बर्ड्स और इंसेक्ट्स जो है वो नेक्टर्स को इनटेक करने जाते हैं और अपने साथ पोलन ग्रेन्स को भी ले जाते हैं और पोलन ग्रेन्स को वहीं पे वो लोग डिपॉजिट कर देते हैं और nectar को वो लोग एज अ रिवार्ड लेके आ जाते हैं। और ब्राइट कलर्ड होने से ब्राइट कलर जो है वो क्या करता है कि अट्रैक्ट करता है जो डिफरेंट टाइप के बर्ड्स और, अम, इंसेक्ट्स होते हैं, ताकि पॉलिनेशन जो है वो सही से हो सके। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पे स्टेटमेंट जो है फॉल्स है, क्योंकि ये ब्राइटली कलर्ड और nectar जो है ये सिर्फ बर्ड्स और इंसेक्ट पॉलिनेशन में ही पाए जाते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।